देखिए कितना बढ़िया सुनहरा कलर आया। इसमें थोड़ा कटा हुआ धनिया डाल के, पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट्स दें। हाँ दोस्तों, कैसे हैं? आज मैं आपको chole tikki banana बता रहा हूँ। तो सबसे पहले प्रिपरेशन कर लेते हैं tikki के लिए। ये उबला हुआ आलू, उसको ग्रेट किया हुआ है, कद्दूकस कर लिया है। फिर उसमें तीन चम्मच चावल का आटा डाल दिया। फिर एक चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, थोड़ा कटा हुआ बारीक मिर्ची, बारीक कटा हुआ धनिया। इसको आप उंगलियों के सहारे से गूंथ लें, मल लें, हथेली का सहारा नहीं लें और इसको एक डो बना लें। ये आपका डो तैयार हो गया है। फिर इसमें आप जो है एक नींबू डाल दीजिए। हाँ, ये डो बन चुका है। अब आप इसकी टिक्कियाँ बनाने के लिए थोड़ी छोटी छोटी लोई काट लें। आपको गूंथना नहीं है, आपको जिस साइज की चाहिए वो टिक्कियाँ बनाएं। मैं आपको थोड़ी सी बड़ी बना के बता रहा हूँ। बड़ी टिक्कियाँ होती है खाने में अच्छी लगती है। ये सारी टिक्कियाँ गोल बना के तैयार कर ली है। अब आप गैस चलाइए। गैस पे नॉन स्टिक पैन और दो चम्मच तेल डाल दीजिए।
थोड़ा तेल गरम हो जाए उसके बाद आप एक एक tikki रखेंगे। का तेल अच्छी तरह गरम हो चुका है। फिर आप एक एक tikki रख दीजिए सब तरफ, ताकि नीचे का हिस्सा पहले आप इसको दबाए नहीं। जब नीचे का अच्छी तरह पक जाएगा फिर इसको पलटी करके दूसरी साइड पीछे की तरफ भी फ्राई कर लेंगे, पका लेंगे। फिर मैंने अभी सभी टिक्कियों को एक बार पलट दिया है। देखिए कितना अच्छा सुनहरा कलर आया है। इसी तरह से सारी टिक्कियों को पलट दीजिए एक बार। ये आपकी tikki दोनों तरफ से अच्छी तरह देखिए कितना बढ़िया सुनहरा कलर आया। ये tikki तो अब तैयार हो चुकी है। अब छोले की अब आपको ग्रेवी बनाते हैं। अब इसमें दो चम्मच ऑयल डालिए, अच्छी तरह गर्म होने दीजिए। गरम तेल हो चुका है। आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डालिए, थोड़ी सी राई डाल दीजिए। अच्छी तरह गर्म हो जाने के बाद जीरा देखिए फूटने लगा है। आप जो है ये प्याज की कटा हुआ प्याज, अच्छी तरह कटा हुआ प्याज प्याज देखिए थोड़ा सा अच्छा अपना कलर चेंज कर चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। उसमें आप जिंजर गार्लिक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल के इसको भी पका लीजिए। देखिए अब अच्छी तरह प्याज भून चुका है। अब इसमें टमाटर ग्राइंड किया हुआ डाल दें और इसको अच्छी तरह चलाएंगे और पकाएंगे। देखिए प्याज के साथ साथ टमाटर भी अच्छी तरह पक चुका है। इसमें अब आप एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक या स्वाद अनुसार, एक चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच अमचूर। इसको डाल के आप अच्छी तरह इसको मसाले को पका लेते हैं। जरूरत पड़ने पर थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हैं। आपका अच्छी तरह सब मिक्स होके भून चुका है, कितना अच्छा कलर आया है। अब इसमें आपके रात के जो गलाए हुए हैं, अगर आप रात में नहीं गला सके हैं छोले, तो कम से कम पाँच घंटे गले हुए छोले, और फिर कुकर में आपने उसको तीन सीटी लेके उबाल लें। अच्छी तरह छोले उबल चुके हैं। आपकी इस ग्रेवी में आप इसको मिक्स कर लें। जरूरत होने पर ही पानी डालें। देखिए अच्छी तरह मिक्स होने दें। इसको दो मिनट तक धीमी आंच पे पकाएं। देखिए अब मसाला अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। इसमें थोड़ा कटा हुआ धनिया डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लें। फिर आप उसको ढक्कन लगा के दो मिनट के लिए। देखिए कितनी बढ़िया tikki तैयार हो चुकी है। अब आप एक प्लेट में, और इधर आपका छोला भी बिल्कुल तैयार है। एक प्लेट में थोड़ा छोला रखिए, फिर आप एक टिकिया, दो टिकिया, फिर इसके ऊपर आप थोड़ा सा छोला रख दीजिए, दही लीजिए, दही डालिए, चटनी इमली की, धनिए की चटनी, थोड़ा चाट मसाला, थोड़ी सी मिर्ची और नमकीन। आपकी चाट, छोला चाट तैयार है। उम्मीद है आप भी घर पर एक बार अवश्य बनाएंगे। पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट्स दें।